ये है नया बना Sumber स्टेशन। Sumber स्टेशन हम आपको क्यों दिखा रहे हैं? हम इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि यूएसबीआरएल में Banihal से Sumber के बीच का सेक्शन तैयार हो गया है। यह सेक्शन हम कह सकते हैं इसमें पटरी डाली जा चुकी है, बैलास्टलेस ट्रैक है। और इस स्टेशन की समुद्र तल से ऊंचाई की अगर हम बात करें तो 1417.9 मीटर की ऊंचाई है। तो समुद्र तल से ऊंचाई 1400 मीटर से ज़्यादा है। और यहाँ आसपास का इलाका अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि यह स्टेशन क्यों महत्वपूर्ण है। यह स्टेशन इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि Sumber ऐसी जगह है जहां पर श्रीनगर से अगर आप चलते तो कम से कम बाई रोड आने में चार से साढ़े चार घंटा लगेगा अभी भी। लेकिन जब रेल ट्रैक से चलेंगे तो 20 किलोमीटर Banihal से है, श्रीनगर से अगर आप चलेंगे तो हम कह सकते हैं कि डेढ़ से दो घंटे के बीच में आप यहाँ आ जाएंगे, यानी डेढ़ घंटे में ट्रेन से आप पहुंच जाएंगे, एक अच्छा खासा टाइम बचेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लेटफॉर्म तैयार हो चुका है और यहाँ तैयारी चल रही है कि किस तरीके से ट्रेन को यहाँ जल्द से जल्द लाया जाए। इस स्टेशन की लोकेशन अगर आप देखेंगे तो इसको हम जरूर दिखाना चाहेंगे क्योंकि पास का इलाका कहीं ना कहीं लैंडस्लाइड प्रोन है, यानी इस इलाके में लैंडस्लाइड आम बात है। एक पूरा का पूरा पहाड़ नीचे धंस रहा है, तो इसको रोकने की कोशिश Railway ने की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जाली लगाई गई है और यह मजबूत जाली इसलिए लगाई गई है क्योंकि ऊपर से जो पत्थर आए वो इस जाली में रुक जाएं। साथ ही साथ यहाँ पर नीचे पूरी सपोर्ट दी गई है जिससे कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पर आप एक और चीज़ को देख सकते हैं क्योंकि इस ट्रैक की जब हम बात करेंगे तो ये बैलास्टलेस ट्रैक है और बैलास्टलेस ट्रैक कहीं ना कहीं एक अलग तरीके की सुविधा देता है क्योंकि इस ट्रैक को मेंटेन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जब बैलास्ट होता है तो कहीं ना कहीं दूसरी तमाम एक्टिविटीज़ होती हैं, तो अब उन एक्टिविटीज़ में कमी आएगी। साथ ही साथ इस स्टेशन को आप देखिए, नया स्टेशन है और नई चीज़ें यहाँ लगी हुई हैं। साथ ही साथ यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, इस जगह पर बर्फबारी भी होती है, यानी जब जाड़े का मौसम आता है तो यहाँ बर्फबारी होती है और यहाँ पर सारी चीज़ें अब धीरे-धीरे करके तैयार हो गई हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो Railway की जो तमाम सुविधाएं हैं वो यहाँ पर तैयार कर दी गई हैं और यहाँ पर अब प्रतीक्षा की जा रही है कि जल्द से जल्द ट्रेन की शुरुआत हो। तो यहाँ पर स्टाफ रेस्ट रूम देख सकते हैं, मेल फीमेल दोनों अलग-अलग हैं। साथ ही साथ यहाँ पर प्रतीक्षालय वेटिंग रूम आप देखिए, उसकी भी यहाँ पर बोर्ड लग गया है। साथ ही साथ एसएस रूम बन गया है और यहाँ पर तमाम वो चीज़ें जो एक स्टेशन पर होती हैं उन सारी चीज़ों की यहाँ पर कवायद शुरू हो चुकी है। यहाँ एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, यह स्टेशन नया नवेला है और यहाँ पर जब ट्रेन आएगी तो इस निश्चित तौर पर हम कह सकते हैं एक बड़ा बदलाव होगा। बड़ा बदलाव इसलिए होगा क्योंकि आसपास ऊंचाई पर जो लोग रहते हैं उनके लिए यह एक सपना पूरा होने जैसा काम है। यहाँ पर अलग-अलग एरिया आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर सेंट्रल लॉबी बनाई गई है, साथ ही साथ एसएम रूम है। और यहाँ पर चलिए आपको हम सीधा सीधा इसके बाहर ले चलते हैं, बाहर किस तरीके का दृश्य मिल रहा है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पर अभी तैयारियां चल रही हैं, तो आने वाले दिनों में यह स्टेशन एक अलग तरीके का रूप रंग लेकर सामने आएगा। एक और चीज़ हम आपको यहाँ पर बताना चाह रहे हैं, जो विकलांग लोग हैं उनके लिए भी एक अच्छी खासी सुविधा है क्योंकि रैंप दिए गए हैं। यहाँ रैंप देख सकते हैं किस तरीके से रैंप दिए गए हैं, यानी व्हील चेयर में अगर कोई व्यक्ति होगा तो उसके लिए स्टेशन आना आसान होगा, जो मुश्किलें हैं थोड़ा कम होंगी ये कहा जा सकता है। साथ ही साथ दिव्यांग फ्रेंडली स्टेशन है, कोई दृष्टिबाधित व्यक्ति है तो उसके लिए भी यहाँ पर व्यवस्था की गई है, अलग तरीके की मार्किंग की गई है जिससे लोग सीधा सीधा आसानी से ट्रेन पर बैठ सकें। आसपास का इलाका अगर आप देखेंगे, दूर दूर बसे हुए घर हैं और ये Sumber का इलाका है। Sumber का इलाका यानी एक ऐसा इलाका जहां पर बर्फबारी होती है और आने वाले दिनों की अगर हम बात करें तो निश्चित तौर पर यहां पर टूरिस्ट पहुंचेंगे क्योंकि यह जगह एक ऐसी जगह बन जाएगी जिसमें आसानी से आप यहां पर आ सकते हैं। तो यहां जब सीधा सीधा जम्मू और श्रीनगर कनेक्ट होगा तो Sumber स्टेशन एक अलग रूप लिए हुए नजर आएगा। भारतीय Railway और Sumber एक दूसरे के सिनोनिम बन गए हैं। और यहाँ पर एक और बड़ी चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस जगह पर जब हम खड़े हैं तो कहीं ना कहीं पिछला हिस्सा अगर आप देखेंगे पहाड़ का, ऊपर के इलाके में यहाँ पर काम चल रहा है। ये काम चल रहा है पूरी की पूरी चट्टानों को रोकने का, क्योंकि पहाड़ पर लैंडस्लाइड है, यानी Sumber के पीछे जो बड़ा सा पहाड़ है उस पर लैंडस्लाइड होती रहती है। तो इस लैंडस्लाइड को रोकने का जिम्मा भी भारतीय Railway ने लिया है। जो उसको सलाह दी गई है उसके आधार पर यहाँ पर काम किया जा रहा है। आने वाले दिनों की अगर हम बात करें तो सबसे लंबी सुरंग से जब आप निकलेंगे तो तुरंत Sumber पहुंच जाएंगे, यानी देश की सबसे लंबी रेल सुरंग यहाँ पर बन चुकी है, उसके अंदर ट्रैक डाला जा चुका है। और यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, इसका नंबर भी बदलने जा रहा है। अभी तक टी फोर्टी नाइन बोला जाता है, लेकिन आने वाले दिनों में अगर नंबरिंग की बात करें तो टी फिफ्टी बोला जाएगा और इसकी लंबाई बारह दशमलव सात पाँच किलोमीटर है। तो आने वाले दिनों में Sumber जल्द ही भारतीय Railway के मैप में आने जा रहा है। कैमरामैन हीरा मंडल के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, Sumber.